नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी शेयर करने वाले हैं। यदि आपके मन में कभी ना कभी ज़रूर ख्याल आता होगा कि आप जो email आईडी यूज़ कर रहे हैं आप अपने मोबाइल फ़ोन में या फिर आपका मोबाइल नंबर जो है वो जो है कोई दूसरा कोई किसी गलत तरीके से तो उसका यूज नहीं कर रहा है। तो यदि आपके मन में कुछ इस तरह का ख्याल आता है तो आप जो है इसको verify कर सकते हैं अपने ही मोबाइल फ़ोन से। तो इस वीडियो में पूरा कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं, वीडियो ध्यान से देखना है और साथ ही साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो एक रिक्वेस्ट है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के बीच भी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस स्टेप को फॉलो करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। गूगल यहाँ पे क्रोम को गूगल क्रोम को जैसे आप ओपन करोगे कोई भी ब्राउज़र रहेगा चलेगा। यहाँ पे आपको एक वेबसाइट आपको टाइप करना है heavy been P W N E D dot com. इस वेबसाइट का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप उस जगह से डायरेक्टली इसे जो है यहाँ पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करना होगा, सिंपली ये जो वेबसाइट दिखाई दे रहा है इसके ऊपर में एक क्लिक कर देना। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे उसके बाद फिर आपके सामने में एक वेबसाइट ओपन होगा और इस वेबसाइट का इंटरफेस कुछ इस तरह से है। अब यहाँ पे आपको जो सिंपली दो स्टेप आपको फॉलो करना है। पहले स्टेप में आप जो है ईमेल अपना टाइप करना है, उसके बाद फिर यहाँ पे जो यहाँ पे जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर मैं आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर नेक्स्ट टाइम में जो है आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है और यहाँ पे फिर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे हम अपना फाइनली email आईडी टाइप करते हैं। तो यहाँ पे फाइनली हम email आईडी टाइप करने के बाद जैसे आप यहाँ पे क्लिक किए तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से ऑप्शन दिखाई दे रहा है ओ नो। यहाँ पे ये ऑप्शन जो दिखाई दे रहा है ये वाला ऑप्शन, इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो email आईडी है वो लीकेज है, मतलब कहीं गलत जगह पे इसका जो है यूज हो रहा है। तो इससे हम किस तरह से बच सकते हैं, सबसे पहले तो आपको जो अपना पासवर्ड है उसको चेंज करना है और उसके बाद जितना भी आपका पासवर्ड आप यूज कर रहे हो उसमें जो है तरह तरह का यहाँ पे जो है सब में अलग अलग पासवर्ड होना चाहिए। अगर सिर्फ ये लिखा हुआ आ रहा है नो, यहाँ पे ओ के अलावा यहाँ पे अगर नो ये लिखा रहा है पॉन्ड, तो इसका मतलब ये है कि आपका जो है सेफ है। अब हम यहाँ पे मोबाइल नंबर टाइप करके चेक करते हैं कि मोबाइल नंबर में क्या स्टेटस दिखाई देता है। यहाँ पे फाइनली मोबाइल नंबर टाइप कर दिया। अब यहाँ पे हम इस ऑप्शन पे फिर से क्लिक किए और यहाँ पे चेक किए तो कुछ इस तरह से यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस इसमें कुछ इस यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे जो ईमेल या मोबाइल नंबर जो है ये हमारा अभी बिल्कुल सेफ है और email आईडी जो है वो कहीं मिसयूजिंग हो रहा है। तो उससे हम किस तरह से बचेंगे उसका हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं। जैसे कि अगर आप अपने मोबाइल में जो भी email आईडी यूज कर रहे हैं तो उसको सबसे पहले आप जो उसका पासवर्ड आप चेंज कर लें।
और पासवर्ड चेंज करने के बाद जितना भी मान के चलिए कि वहाँ पे जो भी आपका चेक भी कर सकते कि कौन सा उसमें जो है कौन कौन वहाँ पे जो है आपके ईमेल में एक्सेस हो रहा है, कंपनी या फिर कोई भी एप्लीकेशन के थ्रू से आपके ईमेल में जो है एक्सेस कर रहा है, तो उसको देखने के लिए भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। चेक करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे जो ईमेल पे जाना है। ईमेल में जाने के बाद फिर यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर में क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर आपका जो Email id होगा उसको सेलेक्ट करना है। यहाँ पे गूगल अकाउंट पे जाना है। गूगल अकाउंट पे जैसे आप जाओगे कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपको सिक्योरिटी वाला सेक्शन में आ जाना है। सिक्योरिटी सेक्शन में जैसे आप आओगे यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आपको जो ध्यान से देखना है क्या चीज़ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको मैनेज डिवाइस दिखाई दे रहा है, तो इसके ऊपर में जैसे आप क्लिक करोगे फिर नेक्स्ट जो ऑप्शन दिखाई देगा आपको यहाँ पे मैनेज डिवाइस पे जैसे आप क्लिक करोगे ये आपका जो डिवाइस वाला है कनेक्ट किया हुआ है। यदि आपको लग रहा है कि ये जो भी डिवाइस है वो आप यहाँ पे यूज नहीं किए थे तो आपको यहाँ पे सिंपली जो इसमें साइन आउट कर देना है इस तरीके से। उसके बाद फिर यहाँ पे जो है आपको ओके बटन पे क्लिक कर देना। फिर यहाँ पे इस ऑप्शन पे जाना है, यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे साइन आउट कर देना है। उसके बाद जो इसमें मेन चीज़ आपको बताने वाली मैनेज थर्ड पार्टी एक्सेस, इस ऑप्शन पे आपको एक क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने में जितना भी अदर कंपनी के तरफ से आपका यहाँ पे ईमेल में एक्सेस हो रहा है वो आपको यहाँ पे लिस्ट दिखाई देगा। इस लिस्ट में जैसे कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है इमेज टू टेक्स्ट, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। आपको यहाँ पे रिमूव एक्सेस जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर में एक क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर आपको यहाँ पे पूछेगा कि यहाँ पे जो आपसे जो एक्सेस ले रहा है Email id का, तो इसको आप हटाना चाहते हैं तो यहाँ पे ओके बटन पे सिंपली आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप ओके बटन पे क्लिक कर दोगे कुछ इस तरह से यहाँ पे जो है आपका ये हंड्रेड परसेंट जो है कंप्लीट हो जाएगा एक्सेस। उसके बाद भी अगला स्टेप बताने वाली जो कि आप बिल्कुल ध्यान से देखना। अब यहाँ पे आपको अपने मोबाइल फ़ोन के जो गूगल क्रोम है इसको आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पे थ्री लाइन पे चले जाना है। जैसे आप थ्री लाइन पे जाओगे उसके बाद फिर यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। यहाँ पे आपको सेटिंग में चले आना है। सेटिंग में जैसे आप आओगे फिर यहाँ पे जो आपको अगला स्टेप सेलेक्ट करना है, यहाँ पे सेफ्टी चेक जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर में क्लिक करना है। उसके बाद फिर यहाँ पे जो चेक नो ऑप्शन जो दिखाई दे रहा है इसके ऊपर में आपको एक क्लिक कर देना है। यहाँ से आप ये पता लगा सकते हो कि आपका यहाँ पे जो है अपडेट या मतलब आप जो ब्राउज़र यूज करो उसमें किस तरह का मिसिंग है। जैसे कि यहाँ पे अपडेट क्रोम जो आपका आउट ऑफ अपडेट है तो आपको अपडेट कर लेना। उसके बाद फिर यहाँ पे जो पासवर्ड आपका सही है, ब्राउजिंग भी सही है। आप इसको चेक करके आप अपने मोबाइल फ़ोन को और भी ज़्यादा सिक्योर बना सकते हो। तो यहाँ पे फिर अगेन आपको चेक बटन पे क्लिक कर देना है।
तो यहाँ पे आउट ऑफ डेट अपडेट है, तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करोगे सिंपली आप इसी जगह से यहाँ पे जो है जैसे आपको अपडेट चेक करना है तो यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। सिंपली इसे यहाँ पे जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएगा पेज। अब आपको यहाँ पे जो अपडेट ऑप्शन दिखा दे रहा है इस पर क्लिक कर देना है, आपका गूगल क्रोम जो है वो अपडेट भी हो जाएगा। तो कुछ इस तरह का जो आप ट्रिक फॉलो करके आप पता लगा सकते हो कि आपका email id और मोबाइल या फिर आपका जो गूगल क्रोम ब्राउज़र यूज करे वो कितना आपका सिक्योर है। तो उम्मीद करते हैं ये अपडेट आप सब दोस्तों को समझ में आएगा। मिलते हैं फिर किसी नए अपडेट में। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।